Good morning everyone, fifth class. Uh, today is fourth of February और डे है फ्राइडे। तो जैसे कि कल आपका जो वो एक सिटी हुआ था ट्वेंटी मार्क्स का, तो वैसे ही जो वो आज भी आपका एक सिटी होगा। लेकिन आज के जो क्वेश्चन है वो जो वो सैंपल पेपर से या कहीं और से नहीं लिए गए हैं, ये जो वो फाइनल पेपर है। लेकिन विंटर जो स्कूल होते हैं, विंटर क्लोजिंग जो स्कूल हुए हैं दिसंबर 2021 में, जो वो वहाँ पे पेपर हो गया है क्लास फिफ्थ का, जो कि बोर्ड से ही आया है, ठीक है। तो उसको डिस्कस करेंगे, ठीक है। करने आपने ही है क्वेश्चन एक सिटी की तरह जो वो ये आपका होगा। दो क्वेश्चन आज हम इस पेपर के डिस्कस करेंगे, बाकी जो वो आ, कल करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको समझाऊँगा, करने आपने खुद है। देखिए जो बोर्ड से पेपर आया है बिल्कुल वैसा ही सेम पेपर जो वो आपको आने वाला है, इससे रिलेटेड पेपर ही आने वाला है, ठीक है। हो सकता है कुछ क्वेश्चन जो वो रिपीट भी हो जाए, तो इसलिए जो वो आपने आ, कोई भी क्वेश्चन जो वो कोई भी सैंपल पेपर कोई भी फाइनल पेपर नहीं छोड़ना है, ठीक है। तो यहाँ पे मैथमेटिक्स क्लास फिफ्थ एग्जामिनेशन दिसंबर 2021 का है, ठीक है, दिसंबर का, अभी पिछले महीने, ठीक है, पिछले साल का जो लास्ट महीना है वहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए, चलिए जो कल आपका टेस्ट हुआ था उसको पहले डिस्कस करते हैं ताकि आपको कोई जो, कोई जो वो डाउट ना रहे। आ, तो ये थे आपके कल वाले क्वेश्चन, जल्दी जल्दी से इसको डिस्कस करते हैं, चार पाँच मिनट में जो इसको खत्म करते हैं। देखिए write eight nine seven three one six nine in word, तो वर्ड में लिखना है। देखिए ये जो जितने भी आपने सैंपल पेपर डिस्कस कर लिए हैं, देखिए अगर आपने ये कर लिए हैं, जैसे जो बोर्ड का पेपर आया है तो उसमें आप देखेंगे तो बिल्कुल ईजी ईजी क्वेश्चन है, क्योंकि आपने जो वो लगभग मैक्सिमम सभी सैंपल पेपर प्रीवियस ईयर के बहुत सारे क्वेश्चन जो वो मैंने आपको बता दिए हैं, बहुत सारे टेस्ट जो आपने दे दिए हैं, तो आपको जो वो जो बोर्ड पेपर आएगा वो तो आपको ऐसा लगेगा कि बिल्कुल ईजी है, ठीक है, आप एकदम से चुटकी में जो वो इसको कर लेंगे, ठीक है। तो देखिए पहले इसको डिस्कस करते हैं, फिर जो वो उसको देखते हैं कि कैसे कैसे क्वेश्चन वहाँ पे पूछे गए हैं या पूछे जा सकते हैं। आपके फाइनल एग्जाम में भी कुछ इस तरह से ही क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए आपने आपको यहाँ पे वर्ड्स में लिखने को बोला था, तो आपको बताया कि इंडियन नंबर सिस्टम में ही, अगर कुछ भी नहीं लिखा है इंडियन या इंटरनेशनल तो आपने इंडियन नंबर सिस्टम में ही लिखना था बस। तो यहाँ पे तीन तीन डिजिट के बाद जब वो कॉमा लगेगा, तीन डिजिट फिर टू टू छोड़ के, ठीक है, अगर इंटरनेशनल हो तो तीन तीन के बाद लगता है। तो यहाँ पे बन गया eighty nine lakh seventy three thousand one hundred sixty nine, ये आपने लिखना था। लोएस्ट नंबर जब पूछा जाए तो वन के बाद जीरो लगती है, अगर हाईएस्ट पूछा जाए तो नाइन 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 लगाते हैं। तो लोएस्ट नंबर एट डिजिट, तो एक के बाद जो वो सात जीरो लगा लो, तीन चार पाँच छः सात, ये जो वो हमारे पास बन गया एट डिजिट वाला लोएस्ट नंबर। और सात जीरो किसमें होती है आपको पता होना चाहिए, वन करोड़ में जो सात जीरो होती है, तो one crore is the lowest number of eight digit. Next देखिए, और नेक्स्ट क्वेश्चन था यहाँ पे, इससे एक एक रिलेटेड जो वो क्वेश्चन मैंने दिया था उसको भी देखेंगे। जैसे यहाँ पे था five six seven eight nine, ठीक है, अगर हम इसको ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे फाइव थाउजेंड है, सॉरी यहाँ पे गलती से जो फाइव थाउजेंड लिख लिया, यहाँ पे फोर डिजिट है तो यहाँ पे आ, फिफ्टी थाउज़ेंड आएगा, ठीक है। तो आगे देखिए, आगे से सिक्स है तो सिक्स यहाँ पे, फिर आगे तीन डिजिट है, एक दो तीन, ठीक है। तो कुछ इस तरह से सेवन हंड्रेड है, फिर एट आ जाएगा, एट के बाद एक डिजिट है, एक जीरो, फिर नाइन है, ठीक है। ऐसा कुछ इस तरह से होना था। ये जो एक्सपेंड किया बाकी कुछ नहीं किया है। यहाँ पे जब आपने इसको seven multiply by ten thousand लिखा है तो सेवेंटी थाउज़ेंड बन जाएगा पहले, फिर जो वो सिक्स मल्टीप्लाई थाउज़ेंड लिखा है सिक्स थाउज़ेंड बन जाएगा, फिर जो वो आपको यहाँ पे फाइव हंड्रेड लिखा है फाइव हंड्रेड, फिर जो वो नाइन मल्टीप्लाई टेन लिखा है नाइन्टी आ जाएगा, फिर जो वो एट आ जाएगा। फिर इसको जो वो कंप्रेस करना था, कंप्रेस करने का एक सिंपल सा तरीका है, देखिए ट्रिक बताता हूँ। जैसे आपने सेवन लिखा, सेवन है सबसे सेवेंटी थाउज़ेंड सबसे बड़ा नंबर है, आप पहले सेवन लिखिए, फिर जो वो कितनी जीरो है देखिए फोर जीरो है, फोर डैश लगा लो, एक दो तीन चार, ताकि बीच में कोई नंबर मिसिंग भी हो तो वहाँ पे आप जीरो फिल कर सकें। नहीं तो कई बच्चे जो वो यहाँ पे गलती कर देते हैं, जीरो फिल नहीं कर पाते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए सिक्स थाउजेंड है, six thousand one two three fourth number पर है, one two three fourth, six आ गया। फाइव हंड्रेड है, हंड्रेड पर फाइव लिख लो, नाइन्टी है, टेंस पर जो फाइव लिख लो, एट यूनिट डिजिट पर एट यहाँ पे लिखो, खत्म। ऐसे करना था। नेक्स्ट देखिए ट्वेल्व ट्वेल्व को ट्वेल्व से डिवाइड करना था, तो twelve twelve divided by twelve, तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ठीक है, डिवाइड करना है। और यहाँ पे जो वो जीरो आ जाएगी, फिर वन नीचे आया तो ये तो छोटा रहा, छोटा आया तो जीरो से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा पहले, फिर जब वो ये नीचे आया तो टू आ गया, फिर ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, ठीक है, रिमाइंडर जीरो आना था और क्वोशेंट जो वो यहाँ पे रिजल्ट जो वो यहाँ पे वन जीरो वन आना था। वैसे ही जो वो आपको एक थर्टीन थर्टीन वाला दिया था, थर्टीन थर्टीन को थर्टीन से डिवाइड करना है तो आपका वहाँ पे भी वन जीरो वन ही आंसर आएगा। जैसे यहाँ पे one zero zero nine multiply by fourteen है तो आपको पता होना चाहिए one zero zero nine multiply by fourteen, इसको मल्टीप्लाई करना था। फोर से जब मल्टीप्लाई करना है तो यहाँ पे बेलर्स मेथड में क्या करते हैं, one zero zero nine multiply by four, फिर जब वो जब यहाँ पे वन से करेंगे और यहाँ पे क्रॉस लगाएंगे तो आप लिखेंगे one zero zero nine multiply by one नहीं टेन, तो फिर आपको पता है कि दोनों को जो आप प्लस करते हैं और आपका रिजल्ट आ जाता है। How many side are triangle, triangle में जो वो तीन एंगल होते हैं, तीन साइड होती है, तीन वर्टिसेस होते हैं, ठीक है, तो तीन तीन होता है इसमें सब कुछ। तो साइड पूछा है तीन हो जाएगा। Half of hundred, half multiply by hundred, तो टू वन जा टू, फिफ्टी टू जा हंड्रेड, तो फिफ्टी इज द आंसर. आपको एक और क्वेश्चन पूछा था one fourth of hundred, one four multiply by hundred, तो फोर वन जा फोर, फिफ्टी टू जा हंड्रेड, सॉरी फोर वन जा फोर, ट्वेंटी फाइव, फोर जा हंड्रेड, तो ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अगर वन फिफ्थ पूछा जाए तो वन फिफ्थ ऑफ हंड्रेड, तो फाइव वन जा फाइव, ट्वेंटी फाइव जा हंड्रेड, तो ट्वेंटी आ जाना था, बस इसको काटना था। यहाँ पे देखिए ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन था, बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे प्रॉब्लम आई। आपको बताया गया था कि तीन नंबर यहाँ पे है तो तीन नंबर यहाँ पे होने चाहिए, लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड इक्वल होना चाहिए, ठीक है। बस सिंबल में थोड़ी सी यहाँ पे प्रॉब्लम थी।
बिल्कुल इजी क्वेश्चन है वैसे। देखिए यहाँ पे 48 है, यहाँ पे 35 है, यहाँ पे 56 है, इसका मतलब 56 इस साइड नहीं है तो 56 यहाँ पे चिपका दो, ठीक है। अब 56 यहाँ पे किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, यहाँ तो प्लस का सिंबल है बीच में, तो यहाँ पे मल्टीप्लाई किसके साथ हुआ है, तो 48 के साथ हुआ है, तो 48 यहाँ पे ले आओ और प्लस 35 दो यहाँ पे ले लो, क्योंकि 56 प्लस यहाँ पे हुआ है तो प्लस का सिंबल इसके बीच में है, ठीक है। तो ऐसे आ जाना था, यहाँ पे 35 और यहाँ पे 48 और यहाँ पे आ जाना था 56। जब आप इसको मल्टीप्लाई करेंगे प्लस करेंगे तो दोनों साइड इक्वल दिखेगी। नेक्स्ट लिखा था write nine lakh fifty one thousand nine hundred eighty nine in digit. तो नाइन लाख लिखा है, नाइन के बाद लाख में होती है five zeros, one two three four five, तो ऐसे डैश लगा सकते हैं। फिफ्टी वन थाउजेंड तो फिफ्टी वन यहाँ पे आ जाएगा, नाइन हंड्रेड तो nine hundred, eighty nine eighty nine, इसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं थी, सभी डिजिट दिए थे तो इजी होता है लिखना। फोर मल्टीप्लाई बाय नाइन लिखा है, नाइन फोर जो कितना होता है, मैंने बोला कि जैसे ऐसे क्वेश्चन दिखे तो आपको पता है left hand side right hand side equal ही होनी चाहिए। तो four multiply by nine, nine four जो होता है थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स बन रहा है। सिक्स को किसके मल्टीप्लाई करूँ कि थर्टी सिक्स बन जाए, सिक्स सिक्स जा तो सिक्स आ जाना था यहाँ पे। नेक्स्ट देखिए, how many days are there in twelve month. तो ट्वेल्व मंथ, अब ट्वेल्व मंथ का होता है एक ईयर, ठीक है, तो एक ईयर वैसे लीप ईयर भी होता है, लेकिन यहाँ पे जो वो थ्री सिक्सटी फाइव या थ्री सिक्सटी सिक्स आप लिख सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन में मैंने लीप ईयर पूछा था स्पेशली, तो वहाँ पे जो वो थ्री सिक्सटी सिक्स जो वो डेज हो जाना था उसका आंसर। आ, तो ये जो वो इनसे रिलेटेड जो कुछ क्वेश्चन थे इनको भी आपने देखना था। जैसे मैंने बताया कि लीप ईयर पूछा था, जैसे एक क्वेश्चन था एक इसमें पूछा था फिफ्टीन फोर जो होता है सिक्सटी, तो थर्टी टू जो होता है सिक्सटी, तो टू आ जाना था यहाँ पे, ठीक है। तो वैसे यहाँ पे थर्टी एट फोर्टी एट है, यहाँ पे फोर्टी एट है, यहाँ पे थर्टी एट नहीं लिखा था, ठीक है। वन फोर्थ मैंने आपको बता दिया। हाउ मेनी वर्टिसेस, थ्री होते हैं, ये मल्टीप्लाई करना था थर्टीन थर्टीन को थर्टीन से और थर्टीन थर्टीन को डिवाइड करना था थर्टीन से, ठीक है, आपने खुद करना था। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे लिखा है जैसे थ्री मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड, तो थ्री थाउजेंड आ जाएगा पहले, four multiply by ten plus forty आ जाएगा, फिर एटी तो सॉरी एट आ जाएगा। इसमें मैंने बताया कि आपको कैसे करना है, थ्री और तीन जीरो है तो तीन डिजिट लिख लो, ये फोर जो वो टेंस पर है, ये एट जो वो यहाँ पे वंस पर है, कुछ भी नहीं है बीच में, तो जीरो भरना है फिर लास्ट में, ठीक है। तभी तो मैंने बोला कि आप जो पहले वाला बड़ा नंबर लिखिए, पर उसके बाद जो वो डैश लगा लो, कितनी जीरो है उस, उसको जो पहले लिख लो। ग्रेटेस्ट नंबर पूछा है नाइन डिजिट वाला, ग्रेटेस्ट में आपको बोला नाइन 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 लगाने हैं, तो कितने टाइम्स नाइन होगा, नौ, नौ टाइम, नाइन टाइम्स, ठीक है। यहाँ पे लिखा था सेवेंटी टू, सेवन लाख बन जाएगा, twenty three thousand six hundred forty बन जाएगा, तो ये आपने करना था। तो चलिए फिर आज के क्वेश्चन देखते हैं, आ, जो कि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन है और बोर्ड से जो वो आया है पेपर तो इसको तो आ, देखना पड़ेगा कैसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा दस प्रश्नों के उत्तर दें, आपको फाइनल पेपर भी कुछ इस टाइप का ही मिलेगा, दस जो वो आपको करने होंगे पहले, ठीक है, जो कि एक एक नंबर के होंगे। तो ये आपने खुद करना है, मैं सिर्फ बताऊंगा कि किस टाइप का क्वेश्चन है, कौन जो वो थोड़ा नया जो वो क्वेश्चन बना है, ठीक है, कौन जो वो इस बार जो कुछ नया क्वेश्चन डाला है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। देखिए कुछ ऐसा क्वेश्चन होगा कि जो नहीं करवाएगा उसको मैं बता दूंगा आपको, ठीक है। How many zeros are there in one hundred lakh, ठीक है, अब देखिए वन हंड्रेड लाख लिखा है, वन हंड्रेड लाख, आपको पता है वन हंड्रेड लाख जो वो हम लोग किसमें बोलते हैं, इंटरनेशनल नंबर सिस्टम की बात आ गई यहाँ पे, ठीक है। तो वन हंड्रेड लाख, तो वन हंड्रेड लिखिए पहले, फिर लाख में आपको पता है फाइव जीरो होती है, one two three four five, ठीक है, तो फाइव जीरो होती है, वन हंड्रेड लाख बन गया है, ठीक है। तो बताइए इसमें कितनी जीरो होती है, how many zeros, one hundred फिर लाख, आपको पता है वन लाख लिखते हैं तो वन लाख में जो फाइव जीरो होती है, थ्री फोर फाइव, तो अब वन की जगह हंड्रेड आ गया, वन की जगह हंड्रेड आ गया, मतलब कि दो जीरो और बढ़ गई, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, करना आपने खुद है। नेक्स्ट देखिए, थोड़ा सा हिंट मैं दे, मैंने आपको दे दिया, बता ही दिया मतलब इसका आंसर तो। यहाँ पे लिखा है शब्दों में लिखो, यहाँ पे फिर से नहीं लिखा है इंडियन में लिखें कि इंटरनेशनल में, आपने इंडियन में ही लिखना है तो ठीक है। यहाँ पे तीन चार पाँच छः सात डिजिट है, ठीक है। तो अगर मैं बोलूँ इसको तीन डिजिट जो वो यहाँ पे फाइव फोर थ्री, फिर जो दो डिजिट और दो डिजिट छोड़ दिए तो नाइन्टी एट लाख, क्योंकि जो फर्स्ट, सॉरी बता रहा हूँ मैं यहाँ पे, मैं बताऊंगा नहीं, क्योंकि जो फर्स्ट यहाँ पे जो ग्रुप होता है वो होता है वंस ग्रुप, नेक्स्ट जो ग्रुप होता है वो होता है थाउजेंड ग्रुप, और नेक्स्ट होता है लाख ग्रुप। तो देखिए कितना लाख, कितना थाउजेंड, कितना हंड्रेड थ्री बन रहा है, ठीक है। इसको आपने खुद लिखना है। देखिए क्वेश्चन कितना अच्छा पूछ लिया, इक्वल टू है, left hand side right hand side equal होनी चाहिए। फोर्टीन लिखा है, दो नंबर मिसिंग है, उनको यहाँ पे चिपका दो, तीन नंबर तो यहाँ पे सारे दिए गए हैं, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल ईजी सा क्वेश्चन पूछ लिया, ऐसे क्वेश्चन जो वो कई सारे हम कर चुके हैं। How many, आपने हिंदी में ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। How many side are square, square में कितनी साइड होती है तो आपको पता होना चाहिए, square, rectangle, quadrilateral, same sides, ठीक है। Seven, write seven lakh sixty two thousand three hundred four in digit, तो आपने डिजिट में लिखना है, इसको भी मैं नहीं बताने वाला हूँ। हाँ, एक कुछ नया सा क्वेश्चन है, नया बिल्कुल भी नहीं है, आपको पता है ट्वेल्व फिफ्टीन पर जो वो जो भी घड़ी की सुइयाँ होती है, जो भी हैंड्स ऑफ अ क्लॉक होती है, वो जो वो कितने का एंगल बनाती है। देखिए ये है मेरी क्लॉक, ठीक है, आपको पता है ट्वेल्व जो ऊपर बजते हैं, यहाँ पे थ्री है, यहाँ पे जो वो नीचे सिक्स है, यहाँ पे नाइन है। जब वो ट्वेल्व से आगे चलती है सुई, ठीक है, तो यहाँ से जो वो एक होता है, यहाँ पे दो होता है, यहाँ पे तीन होता है, पाँच पाँच का यहाँ पे जो वो डिफरेंस डिवीजन होता है, ठीक है, मतलब मिनट बता रहा है, यहाँ से यहाँ तक एक, एक बजे तक, बारह से एक तक चलेगा तो पाँच मिनट, ठीक है, एक से दो तक चलेगा पाँच और हो गए, फिर दो से तीन तक चलेगा पाँच और हो गए, मतलब यहाँ पे फिफ्टीन मिनट हो गए, तो बारह बजकर फिफ्टीन मिनट, तो एक सुई यहाँ पे होगी, एक यहाँ पे होगी, ठीक है। तो आप बताइए कितने डिग्री का एंगल यहाँ पे बन रहा है, कितने डिग्री का एंगल यहाँ पे बन रहा है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है सेवन के पहले पांच गुण लिखो। तो सेवन के पहले पांच गुण जो, सॉरी मैं हिंदी में बोल रहा हूँ, write the first five multiple of seven. तो सेवन के पहले पांच मल्टीपल, मल्टीपल का मतलब सीधा सही है कि आपने टेबल लिखना है, आपने पहाड़ा लिखना है इसका। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, ऐसे आप लिखिए, पांच तक होने चाहिए। नेक्स्ट देखिए, एक सेंटीमीटर में कितने मिलीमीटर, देखिए सबसे बड़ा किलोमीटर है, किलोमीटर में जो वो कितने होते हैं, किलोमीटर में वन थाउजेंड मीटर, और एक मीटर पूछा जाए तो हंड्रेड सेंटीमीटर, अगर एक सेंटीमीटर पूछा जाए आ, तो आपने ये खुद बताना है क्योंकि ये तो क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसके बारे में हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए जो ये आपने खुद ही करना है। नेक्स्ट देखिए, one point eight two metre में से one point five two metre जो वो माइनस करना है। आपको बताया यहाँ पे जो वो मीटर तो ऐसे ही लगा दिया है इन्होंने, ठीक है। आपको जो वो माइनस करना आना चाहिए डेसिमल में, इसका मतलब यही है कि आपको डेसिमल में माइनस करना आना चाहिए। आपको पता है कि डेसिमल में माइनस जो वो डेसिमल के नीचे डेसिमल रख के जो वो करते हैं, ठीक है। वंस वाला डिजिट वंस पर, टेंथ वाला टेंथ के नीचे टेंथ डिजिट, और जो वो हंड्रेड के नीचे हंड्रेड वाला डिजिट, डिजिट, फिर जो वो इसको माइनस करना है, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस करें, डेसिमल जो वो जरूर लगाएँ आंसर में भी। एरिया ऑफ रेक्टेंगल, रेक्टेंगल का जो एरिया होता है, रेक्टेंगल होती है कुछ इस तरह से, एक लेंथ होती है एक ब्रेड्थ होती है, तो बताइए इसका एरिया कितना होता है, ठीक है। चलिए इसको मैं बता देता हूँ, लेंथ मल्टीप्लाई बाई ब्रेड्थ होता है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट है यहाँ पे लिखा है five hundred five hundred five hundred ninety plus eight, तो इनको आपने प्लस ही करना था, बाकी ज़्यादा इसमें मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं है। देखिए फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड हो जाएगा वन थाउजेंड। हाँ, इसमें जो जैसे मैंने आपको क्वेश्चन दिए हैं वह एक्सपेंड सॉरी कंप्रेस करने वाले, तो वैसे ही करना था इसको, लेकिन प्लस नहीं करना है आपने, जो उसको कंप्रेस करना। देखिए इसमें भी ट्रिक है, देखिए फाइव हंड्रेड और फाइव हंड्रेड कितना हो गया, ये तो वन थाउजेंड हो गया, तो इसकी जगह वन थाउजेंड, बाकी वैसे देखो five hundred plus ninety plus eight. अब आपको बताया one thousand five hundred ninety eight, ठीक है। तो वन वन लिखिए, जो मैंने अभी बताया आपको, तीन जीरो है, तीन डिजिट लगा लो, फिर देखो हंड्रेड पर कौन है, फिर देखो टेंस पर कौन है, फिर देखो यहाँ पे कौन है वंस पर, ठीक है। तो उसको लिखिए। नाइन हंड्रेड को टेन से डिवाइड करेंगे, अरे ये तो इतना ईजी हो गया, नाइन हंड्रेड को टेन से डिवाइड करेंगे तो टेन जो वो डिनोमिनेटर में लिखते हैं, जीरो से जीरो कैंसिल, तो कितना बचा आप देखिए, ठीक है, या डिवाइड करके चेक कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर टू में देखिए ऐसे क्वेश्चन आएंगे आपको, वन किलोग्राम में कितने, वन के जी, अच्छा मैंने किलोमीटर बताया था, के जी में नहीं बताया, तो ये भी आपको पता होना चाहिए एक के जी में कितने ग्राम होते हैं। अब ये भी आप खुद करिए। The right angle of, right angle कितने डिग्री का होता है, अरे ये तो इतना इजी क्वेश्चन हो गया तो मैं बिल्कुल भी नहीं बताने वाला हूँ। नेक्स्ट देखिए, दो, sorry common multiple of two और सेवन, ठीक है, यहाँ पे देखिए ऑप्शन भी दिए हैं, कितने अच्छे क्वेश्चन है। ऑप्शन दिए टू और सेवन, देखिए कॉमन मल्टीपल होते हैं मतलब कि टू के मल्टीपल में भी आना चाहिए, सेवन के भी, तो फिफ्टीन जो वो सेवन के मल्टीपल में तो आता नहीं है, ठीक है। तो आप बताइए यहाँ पे कौन सा इसका सही आंसर होगा। एक दर्ज, sorry one dozen has dash things, एक दर्जन, अगर आप शॉप में जाएं तो आप बोलेंगे कि एक दर्जन केले दे दो, तो जो वो, वो कितने केले देगा आपको, ठीक है। आ, तो एक डजन जो वो कितनी आइटम होती है इसमें, ये आपको पता होना चाहिए, ट्वेल्व होती है कि ट्वेंटी होती है। नेक्स्ट देखिए आज का लास्ट क्वेश्चन, फिर इसके बाद जो वो हम लोग कल डिस्कस करेंगे, पूरा क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, और इसी से रिलेटेड जो वो अभी एग्जाम है वो भी ऐसा ही कुछ आने वाला है।
लेकिन क्वेश्चन जो वो चेंज कर दिए जाएँगे, ठीक है। तो इनको आप अच्छे समझिए तभी जो आप कर पाएँगे। यहाँ पे लिखा है perimeter of square is dash dash dash, ठीक है। तो स्क्वायर का जो पेरीमीटर होता है, स्क्वायर ए स्क्वायर सभी साइड इक्वल होती है, तो साइड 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 सभी साइड को प्लस करेंगे तो आपका पेरीमीटर निकल जाएगा। तो आप बताइए कि यहाँ पे जो वो कौन सा इसका फार्मूला है, साइड मल्टीप्लाई बाय साइड है या फोर मल्टीप्लाई बाय साइड है। पेरीमीटर का पूछा है, ध्यान रखें पेरीमीटर, ठीक है। तो आपने जो वो यहाँ पे जैसे यहाँ पे वी लिखा है तो उसके आगे जो वो इंग्लिश में लिखना है और आपने सीधा ही इसका आंसर यहाँ पे लिखना है, ठीक है। सभी क्वेश्चन भी लिखें और उसका आंसर भी लिखें साथ में, ओके। तो ये है आपका टेस्ट। आ, कितने मार्क्स का होगा, तो ये फर्स्ट क्वेश्चन में टेन है और सेकंड क्वेश्चन में एक दो आ, तीन चार पाँच है, फिफ्टीन नंबर हो गए। तो फिफ्टीन नंबर का जो आपका ये टोटल आज का टेस्ट होगा उसको आप अच्छे से कंप्लीट करिए। और जैसे ही आपको वीडियो मिलेगी उसके बाद वीडियो देखिए पूरा, वीडियो देखने के बाद एकदम से स्टार्ट करें और उसके बाद आपको मिलेंगे सिर्फ thirty minutes. Okay, best of luck, thank you and have a nice day.